नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Weld Tech में। दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि NCVT और SCVT में क्या अंतर है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इस चैनल पर आपको टेक्निकल वीडियो देखने को मिलती है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों NCVT का पूरा नाम है national council of vocational training, यह इसका पूरा नाम है दोस्तों। और इसके अंदर बहुत से कोर्स कराए जाते हैं जो कि कोर्स राष्ट्रीय स्तर के होते हैं, नेशनल लेवल पर उनका मान्यता प्राप्त उनकी होती है। जैसे कि आपने NCVT से ITI की है तो उसके देखिए यहाँ पर क्या-क्या लाभ आपको मिल सकते हैं। NCVT से ITI करने के बाद आपको जो भी केंद्रीय वैकेंसियाँ जो निकलती हैं जैसे रेलवे, डीआरडीओ, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, तो यहाँ पर आपको फॉर्म भरने के लिए आप ऑथराइज होते हैं। ज़्यादातर जो वैकेंसी निकलती है वहाँ पर NCVT का कोर्स ही मांगते हैं। दूसरा ये देखिए, अगर आप Apprentice करना चाहते हैं तो तुरंत आप Apprentice कर सकते हैं किसी भी संस्थान से। Apprentice करने के लिए भी आपको कोई दिक्कत नहीं आती है अगर आपने NCVT से कोर्स किया है। और अगर आप सीटीआई करना चाहते हैं दोस्तों तो सीटीआई अगर आपने NCVT का सर्टिफिकेट आपके पास है तो आप सीटीआई भी कर सकते हैं आसानी से। सीटीआई एक इंस्ट्रक्टर का कोर्स होता है तो वो भी आप कर सकते हैं। तो ये NCVT के कुछ फ़ायदे हैं। NCVT के से कोर्स करने के बाद इसके प्रमाण पत्र को राष्ट्रीय स्तर में मान्यता दी जाती है कि पूरे भारत में आप किसी भी वैकेंसी में आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके पास NCVT का सर्टिफिकेट है। दोस्तों आप जानते हैं SCVT के बारे में। तो SCVT का जो फुल फॉर्म है state council of vocational training है। इसके द्वारा जो कोर्स कराए जाते हैं वह राज्य स्तर के द्वारा मान्यता प्राप्त होते हैं कि जैसे राज्य स्तर पे कोई वैकेंसी निकलेगी आप वहां पर ही अप्लाई कर सकते हैं। SCVT में कोर्स प्राप्त करने के बाद आप सभी राष्ट्रीय स्तर की भर्तियों में हिस्सा नहीं ले सकते। जैसा कि मैंने आपको बताया, जो भी वैकेंसी केंद्रीय स्तर की जो निकलती है वहां पर आप फॉर्म नहीं भर सकते अगर आपने SCVT से किया है। कुछ वैकेंसियां हैं जिनमें लिख देते हैं कि SCVT वाला भी अप्लाई कर सकता है, वो एक अपवाद है। तो यहाँ पर अब नेक्स्ट देखते हैं, ऐसे किसी भी संस्थान से आप Apprentice नहीं कर सकते हैं दोस्तों। वो भी कंडीशन रहती है कि सभी संस्थान SCVT के कैंडिडेट को Apprentice नहीं कराते हैं।
और जो सीटीआई अगर आप करना चाहते हैं तो दोस्तों सीटीआई के लिए भी यहाँ पर बहुत सी कंडीशन होती हैं कि जो अगर आपने SCVT से सीटीआई करना चाहते हैं और SCVT का आपके पास सर्टिफिकेट है तो आपके पास कई कंडीशन रहती हैं, तब बड़ी मुश्किल होती है। तो दोस्तों अगर आप ITI करना चाहते हैं या ITI कर रहे हैं तो आप ये ध्यान करें कि आप जिस संस्था से ITI कर रहे हैं कि वो SCVT के द्वारा मान्यता प्राप्त है या NCVT के। तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि हमें NCVT के द्वारा ही मान्यता प्राप्त जो संस्थान है वहीं से ITI करनी चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कि NCVT और SCVT में क्या अंतर है। तो दोस्तों आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।